आपको यह समझ में आई बार, question number six, question number six में कहता है business provided the following information for the year, क्या के data given है, profit for the year expenses, gross profit to sales percentage, requirement क्या, what was sales for the year, हमें निकालनी है sales, अब sales कैसे निकलेगी अगर आप देखें, एक format होता है, format ही होता है, sales, बार बार आप एकी चीज़ देख रहे है, less cost of sales, जो trading account होता है, gross profit, क्या जात क्या चीज़, expenses, तो हमारे पर क्या जाता है, net profit, profit for the year, अब मुझे बता है, यहाँ पर क्या चीज़ given है, यहाँ पर एक तो net profit given है, जो कि 24,000, agree कर रहे है, expenses भी given है, आपके पस कितने, 16,000, अब, यार देखो, gross profit में से अगर expenses minus करते हैं, तो क्या आ जाता है, net profit, अगर net profit में expenses, add back कर दें, तो क्या gross profit आ जाएगा आपके पस, gross profit, बिल्कुल, 24 plus 16 कितना हो गया, 40,000 हो गया हमारे पस, gross profit, अगर 40,000 हमने gross profit कमाया है, और gross profit margin percentage कितनी है, 20%, मतलब यह जो GP margin आया है, यह 20% है किसका, sales का, तो हम sales find कर सकते हैं, मैं इसकी logic भी बता देता हूँ, बात यह मेरे GP margin का एक formula होता है, बढ़ा सकते है, margin किसे calculate होता है, एक तो conversion का formula होता है, उसकी में बात नहीं कर रहा है, जो normal formula होता है, gross profit upon sales, multiply by 100, बता है, GP margin question में कितना given है, 20%, और gross profit मुझे question में given है, कितना 40,000, अगर gross profit given है, तो क्या मैं sales find कर सकता हूँ, कैसे find करूँगा, यह जो divide हो रहा तो 40,000 को divide by 20% कर दें, अगर 40,000 को divide by 20% करें, तो देखें थारा कितना रहा है, 40,000 divide by 20%, यह रहे 200,000, तो लैक्स की sales आ रहे है, इसका मतलब क्या है बई, कि 2,000 की जो sales थी, 2,000 पे 20% हमने निकाला था, अब 2,000 को multiply by 20% करोगे तो क्या जाएगा, gross profit, अगर इसी सवाल में व cost of sales बतरो, तो वो भी आ सकती है, कैसे, sales अगर है 200,000 और GPA 140, इतनी कि हमने goods बेची है, जिसमें से इतना हमारा profit है, तो बाकि क्या होगी हमारी cost of sales, cost of sales मांगे नहीं थी, लेकिन अगर मांगता तो इस तरीके से हम calculate,